हेलो फ्रेंट्स एंड वेलकम बैक टो वार यूटूब चैनल हाईवे इंजिनिरिंग और आज की इस वीडियो में हम बहुत ही इंफॉर्मेटिव जानकारी आपके साथ सेहर करेंग फ्रेंग आज का अपना टॉपिक रहेगा वर्किंग ड्राइंग औप स्पीड ब्रेकर्स ह आईवेज या रोड्स में जहाँ पर आपको स्पीड को लिमिट करनी होती है या स्पीड को कंट्रोल करना होता फ्रेंग तो उसकी लिए एक आप उपाई ये करते हैं कि आप रोड्स पर स्पीड ब्रेकर बनाते हैं लेकिन मेकजम केस में हम जो स्पीड ब्रेकर बनाते हैं जिसमें हमें Speed Breaker और किस पर काशे डियाइन करना है और कहां पर कौन सा Speed Breaker बनाना है किस दूरी पर बनाना है यह सब हमारे IRC 99 1988 में हमें विश्तार से दिया हुआ है तो फ्रेंट आज की इस वीडियो में हम सिर्फ Speed Breaker की Working Drying पर डिसकस करेंगे फ्रेंग अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसको जरूर लाइक करना और अपने दूसरी फ्रेंट के साथ भी शेयर करना और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बारा है तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना तो चलिए फ्रेंट आगे डिसकस करते हम वर्किंग ड्राइंग औप स्पीड ब्रेकर्स और पर यह जो आप स्पीड ब्रेकर को ड्राइंग देख रहा है इसमें हम सबसे जो हमारा फर्स्ट नंबर वाला speed breaker रहेगा यह वाला speed breaker friend हम जो low volume road है जहाँ पर हमारा heavy traffic जैसे की multi axle trucks या heavy loaded buses run नहीं करती हैं तो वहाँ पर हमें इस प्रिकार का cross section या इस प्रिकार का drawing रहेगा वो speed breaker के लिए follow करना है तो अगर हम longitudinal section में चलें longitudinal section friend जिस direction में हमारे road चल रही है उस direction के longitudinal direction में हमें cross section क्या रहेगा किस प्रिकार speed breaker हमें design करना है वो मैं आपको समझाज़ता है तो number one जो हमारे drawing है वो है हमारा जो speed breaker की लंबाई रहे गया speed breaker की आप starting point से speed breaker जिस point पर आपको end करना है वो point हमारे 3.7 meter एक दूसरे से दूर होना चाहिए यानि कि speed breaker की जो लंबाई है वो 3.7 meter रहेगी और speed breaker का जो center point रहेगा जहां पर कि हमारी speed breaker की मुटाई अधिकतम होती है वो हमारी रहेगी 10 cm ओके तो अब हम चलते हैं transfer section पर जो हमारे जिस direction में है alignment में हमारे road जा रही है उस alignment में हमारे speed breaker किस पेकार से हमें बनाना है वो हम समझते हैं दोखो हमारी जो road होती फ्रेंट रोड में जब हम टॉप फ्रेंट सर्फिस वे देखते हैं तो हमें दो चीज़ें यहां दो हमें item बहुत के लिए रहली दिखाई देते हैं एक होता हमारा roadway और एक होता है carriageway carriageway का मतलब होता है जिस portion में है जिस चोणाई में हमारा CC payment या asphalt payment ने construction किया हुआ है वो हमारी कहलाती carriageway और next होता है roadway जो हमारी carriageway के अलावा जो हमारे अर्थवर्क होता है जिसको हम soldiers बोलते हैं ठीक है carriageway के अलावा जो हमारे soldiers है उस पर भी हमें speed breaker बनाने होते हैं तो क्या होता है जनली carriageway के जो portion है फ्रेंड हमारे carriageway portion में तो हम base course का work करते हैं base course जैसे WMM, WBM आदी का का काम करते हैं लेकिन soldier के वाल हिस्से में हम base course नहीं करते हैं तो अगर हमें ऐसी जगे जहाँ पर speed breaker construction करना है बहाँ पर हमें hard solder को या जो भी आपके soldiers हैं उसको खोत के बहाँ पर हमें base course का filling करना है base course का filling करने के बाद हमें पूरी चोड़ाई में speed breaker बेकर construction करना चाहिए अब हम आते हैं section number 3 पर अगर हमारे road पर heavy traffic move कर रहा है multi axle vehicle buses आदी चल रहे हैं तो ऐसी condition में हमारे speed breaker है उसकी working drawing में थोड़ा change हो जाएगा क्या change हो जाएगा चली हम समझते हैं देखो सबसे पहले तो हमारे speed breaker की total चोड़ाई है यह माली total जो लंबाई रहेगी माफ कीजिए जो लंबाई रहेगी speed breaker की starting point से लेके जो ending point रहेगा speed breaker का वो रहेगा 5 मीटर का ठीक है यानि जो speed breaker की लंबाई है वो आपको 5 मीटर लेनी है अब देखो यह क्या बोलना चाहरा है जो speed breaker का center है front center भी हमें यहाँ पर भी 10 cm ही रखना है लेकिन आप एक नई चीज यह नों बता दी है जो speed breaker के center से center से center से दोनों और या center से आप 1 मीटर 1 1 मीटर each side ठीक है आपको जो speed breaker रहेगा वो flat रहेगा ठीक है center से एक मीटर दोनों तरफ आपको speed breaker को flat रखना है plan रखना है उसके बाद जो बच्ची होई डेडर मीटर की दोड़ी रहेगी बहाँ पर आपको 1 in 20 का slope देना है ठीक है इस पेकार से आपको heavy traffic road के लिए speed breaker का drying में prepare करना चाहिए और इसके लिए रहेगी 17 मीटर ठीक है center से 1 मीटर दोनों साइड या 2 मीटर में आपको speed breaker है वो flat रहे है उसके बाद आपको दोनों तरफ डेडर मीटर में 1 in 20 का slope देना है और speed breaker की total जो लंबाई रहेगी वो रहेगी 5 मीटर ओकर फ्रेंट तो यह जो speed breaker हम ड्राइंग बनाते है फ्रेंट वो हमें अपलोड कर दूँगा ओके फ्रेंट तो आज की वीडियो बस इतना ही अगर इस चैनल को लब सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो सब्सक्राइब जरूर कर लिजगा ओके फ्रेंट बाई बाई